दोस्तों, ये जो poem है Alfred Lord Tennyson की Lady of Shalott, ये आई थी 1833 में, एक अलग वॉल्यूम में। लेकिन फिर 1842 में इसको रिपब्लिश किया गया कुछ इम्प्रूवमेंट्स करके। अगर कोई पोएट अपने poem में चेंजेस कर रहा है, इम्प्रूवमेंट्स कर रहा है, तो पता चलता है कि वो बहुत प्रोग्रेसिव दिमाग का है, आगे की सोचता है। एक चीज़ और पता चलती है कि 1833 में ही टेनिसन ने किंग आर्थर की पुरानी कहानियाँ, मेडिवल कहानियों को पढ़ना शुरू कर दिया था। कुछ क्रिटिक्स तो ऐसा बोलते हैं कि ये इटालियन रोमांस से बड़े प्रभावित थे, वो सोर्स थे इटालियन रोमांस इनकी पोइट्री को लिखने का। हो सकता है, लेकिन टेनिसन का प्राइम सोर्स तो सर थॉमस मैलोरी का मॉर्टे डी आर्थर है। अब थोड़ी सी poem की बात कर लेते हैं। ये poem चार पार्ट्स में है दोस्तों, और एक बहुत ही सीरियस poem है। फर्स्ट पार्ट में हमें एक खूबसूरत लैंडस्केप दिखाया जाता है। शैलॉट इस poem में एक आइलैंड है दोस्तों, Lady of Shalott. ये जो शैलॉट है, Lady of Shalott में, ये एक खूबसूरत आइलैंड है और कमाल की बात यह है कि एक रिवर पर बना हुआ है और वो नदी, वो रिवर किंग आर्थर के शहर कैमलॉट की तरफ बहती है। अब नदी के दोनों किनारों पर जौ और राई के खेत फैले हुए हैं, जहाँ खूबसूरत लिली के फ्लावर्स उगते हैं। और वो लेडी, जिसे Lady of Shalott बोला जा रहा है यहाँ पर, अपने आलिशान से घर में अकेली रहती है। अकेली बैठी बैठी वो कोई काम करती रहती है, मतलब कुछ बुनती रहती है। और खेतों में काम करने वाले लोग अक्सर उसको गाते हुए सुनते हैं, लेकिन कभी भी खेतों में काम करने वाले लोगों ने उसे देखा नहीं है, क्योंकि वो खिड़की पर खड़ी होकर हाथ नहीं हिलाती ना, इसलिए। तो पार्ट फर्स्ट में खूबसूरत लैंडस्केप दिखाया जाता है। पार्ट टू में ये बताया जाता है कि इस लेडी पर एक कर्स है। कर्स मतलब इसको शाप मिला हुआ है कि ये डायरेक्टली कैमलॉट शहर की तरफ नहीं देख सकती, बाहर की दुनिया को नहीं देख सकती कि बाहर कितनी खूबसूरती है। कमाल की बात यह है कि ये बुन के बाहर की दुनिया का ही सीन बनाती है अपने आर्ट में, लेकिन बाहर की दुनिया को ये देखती कैसे है? इसने अपने सामने एक शीशा रखा हुआ है दोस्तों, वो शीशा जो है आईना लटका हुआ है जो बाहर की दुनिया के रिफ्लेक्शन दिखाता है। कभी-कभी ये बाहर की दुनिया में लवर्स को देख देख कर दुखी होती है। कुछ लवर्स आपस में घूमते रहते हैं ना, तो ये क्या बोलती है, I am half sick of shadows. मतलब ऐसा लगता है जैसे ये सेक्सुअली बहुत फ्रस्ट्रेटेड है। ऐसे ही टाइम गुजरता जाता है। पार्ट थ्री में बताया जाता है कि सर लैंसलॉट नाम का एक आदमी जो किंग आर्थर के महल में रहता है, वो शैलॉट के महल के पास से गुजरता है और शीशे में जब लैंसलॉट को वो देखती है, लैंसलॉट का रिफ्लेक्शन देखती है, तो इतना मोहित हो जाती है कि बाहर देख लेती है एक्साइटमेंट में, और शीशा टूट जाता है। लास्ट वाले पार्ट में Lady of Shalott की डेथ हो जाती है, बहुत ही पैथेटिक डेथ होती है। वो नाव में लेटी हुई होती है और वो नाव बहती बहती कैमलॉट की तरफ चली जाती है। वहाँ पर भीड़ इकट्ठी हो जाती है, लोग उसे देखते हैं, सर लैंसलॉट भी उसे देखते हैं और सोचते हैं ये कितनी सुंदर है।
तो विक्टोरियन एज में एक बंदा Alfred Lord Tennyson medieval age की कहानियाँ सुना रहा था और स्टाइल भी पूरा मिडीवल चूज़ किया है। बैलेड मेकर्स की तरह बार बार वर्ड्स को रिपीट करना, उस टाइम का पूरा जादू टोना टोटका सांप ऐसी चीज़ों में जो लोग मानते थे उस चीज़ को दिखाना। देखो टेनिसन ने ऐसा सीन इसलिए क्रिएट किया है क्योंकि टेनिसन की एक ख़ास बात थी दोस्तों, वो अपने वर्ड्स के ज़रिए दिमाग में पिक्चर्स बना देते थे। उनको किसी पिक्चर की ज़रूरत नहीं होती थी, वो वर्ड्स के ज़रिए बना देते थे। तो जी एम हॉपकिंस ने जब इस पोइट्री को पढ़ा तो उन्होंने कहा ये एक प्योर और सेंशुअस पोइट्री है। लेकिन दोस्तों मॉडर्न टाइम के हिसाब से ये पोइट्री सर्वाइव नहीं कर पाएगी, फेल हो जाएगी, क्योंकि ऐसी कहानियाँ मॉडर्न टाइम में चलती नहीं हैं। तो क्यों हमारे सिलेबस में इस poem को डाला गया है, हम क्यों पढ़ते हैं इसको? दोस्तों ये poem हमें एक मॉरल लेसन सिखाती है। क्या? कि अगर कोई इंसान रियलिटी से दूर अकेले अपनी ज़िंदगी काट रहा है तो उसके लिए बहुत हार्मफुल है ये चीज़। कैसे? जैसे एक आर्टिस्ट होता है, सारी ज़िंदगी अकेला एक रूम में अपनी क्रिएशन पर काम करता रहता है, लेकिन जिस भी दिन उसकी क्रिएशन बाहर की रियलिटी से टकराएगी, सब कुछ टूट के तहस नहस हो जाएगा। Lady of Shalott जो काम कर रही है बुनाई का, वो इसी आर्टिस्ट के आर्ट को सिंबलाइज करता है, आर्टिस्ट की क्रिएशन को सिंबलाइज करता है। जब भी आर्टिस्ट रियलिटी में जाएगा तो उसके सपने बिखर जाएंगे। दोस्तों ऐसा माना जाता है एक आर्टिस्ट के लिए कि अगर आप अपने आर्ट में रियलिटी दिखाना चाहते हो तो आपको खुद को दुनिया से काट लेना होगा। आर्टिस्ट को ये कर्स है कि रियल लाइफ को अगर वो देखेगा तो हो सकता है उसके अंदर का आर्टिस्ट मर जाए। और दूसरी चीज़ ये कि विक्टोरियन एज में औरत की सेक्सुअलिटी को कुछ माना ही नहीं जाता था दोस्तों। तो यहाँ पर टेनिसन बताते हैं कि जितना आप दबाओगे किसी चीज़ को वो उतना उभर के सामने आएगी। इस poem में दिखाया गया है कि वो अपने अकेलेपन को एंजॉय कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी दिखाया गया है कि सेक्स को लेकर वो इतनी व्याकुल क्यों हो रही है, Lovers को देखकर इतना अनईजी क्यों फील कर रही है, और लैंसलॉट को देख के ही उन, उसके अरमान क्यों जागे, वो बाहर क्यों देखी। तो कुल मिलाकर ये poem जो है एक मॉरल लेसन की तरह है, लेकिन मॉडर्न डे में ये सर्वाइव नहीं कर पाएगी। इसलिए दोस्तों हमारे सिलेबस में इसको डाला जाता है कि आप पढ़ो टेनिसन कैसा सोचते थे। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही।